Good morning friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, काफ़ी दिनों से मैं सोच रही थी आप लोगों से जो फर्टिलाइज़र मैं यूज़ करती हूँ वो शेयर करूँ। तो कई सब्सक्राइबर ने मुझसे पूछा भी था कि आप Dry fertilizer कौन सा यूज़ करती हैं बताएँ। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को जो मेरे गार्डन में मैं Dry fertilizer use करती हूँ वो बताऊँगी, क्योंकि फ्रेंड्स बार बार मेरे पास भी समय नहीं रहता है, इस वजह से बार बार कभी एनपीके डालना, कभी वर्मी कंपोस्ट डालना, कभी सीवेड ग्रेनुअल डालना, इस तरह से मैं नहीं कर पाती हूँ। तो मैं एक मिक्सचर तैयार करती हूँ जिसे मैं सारे प्लांट को देती हूँ Dry fertilizer. तो आप लोग भी इसको ज़रूर ट्राई करके देखिएगा और आप लोग के प्लांट की ग्रोथ भी बहुत अच्छी बढ़ेगी और फ्लावरिंग भी बहुत अच्छा करेगा। तो जैसा कि आप लोगों ने मेरे गार्डन में देखा ही है कि मेरे फ्लावर्स कितने खूबसूरत मेरे प्लांट के फ्लावर्स खिलते हैं। तो उसका राज यही है फ्रेंड्स कि मैं जो Dry fertilizer तैयार करती हूँ वो बहुत अच्छा रहता है और फ्लावरिंग भी बहुत अच्छे से करता है। तो आज वही आप लोग से शेयर करूँगी। और इस फर्टिलाइज़र को जब भी मैं अपने प्लांट को देती हूँ उसके बाद मैं एक महीने तक अपने प्लांट को कुछ भी मुझे देना नहीं पड़ता है, बहुत अच्छे से फ्लावरिंग भी करता है। तो आज मैं देखिए फ्रेंड्स इस तरह से मैं बना रही हूँ फर्टिलाइज़र। तो मैं आज पेंटास और हिबिस्कस के प्लांट को ही फर्टिलाइज़र दूंगी, बाकी प्लांट को नहीं दूंगी क्योंकि समय थोड़ा सा कम है। तो देखिए मैंने लिया है तीन के जी लिया है मैंने वर्मी कंपोस्ट। आप चाहें तो गोबर की खाद भी ले सकते हैं वर्मी कंपोस्ट के जगह, या फिर किचन वेस्ट कंपोस्ट भी ले सकते हैं। तो ये तीन के जी वर्मी कंपोस्ट है और दो मुट्ठी नीम खली। नीम खली हमारे पौधों के लिए इंसेक्टिसाइड और फंगस से बचाता है हमारे प्लांट को फंगस अटैक से। तो दो चम्मच हम लेंगे नीम खली और डेढ़ चम्मच लेंगे एन पी के नाइनटीन नाइनटीन। तो इस तरह से आप नाइनटीन नाइनटीन भी यूज़ कीजिए प्लांट में। तो इसका डेढ़ चम्मच ले लेना है हमको। और एप्सम सॉल्ट भी यूज़ करना है क्योंकि एप्सम सॉल्ट यूज़ करने से हमारे प्लांट की पत्तियां बिल्कुल अच्छी हेल्दी होती हैं। और ये चार चम्मच है सीवीड ग्रेनुअल, आपको चार चम्मच सीवीड ग्रेनुअल लेने हैं और दो चम्मच एप्सम सॉल्ट लेना है इस तरह से, और दो चम्मच फंगिसाइड पाउडर। और इस बार मैं डीएपी लेकर आई हूँ फ्रेंड्स। तो भैया ने बताया है कि जो मैं पहले वाइट कलर का डीएपी लेकर आती थी वो इस बार ब्लैक कलर के ऑर्गेनिक डीएपी आया है, ऐसा उन्होंने बताया है। ये देखिए इस तरह से ये ऑर्गेनिक है, केमिकल नहीं है इसमें। तो इसके इतने सारे दाने ले लीजिए क्योंकि ये केमिकल नहीं है तो ये पौधों को नुकसान भी नहीं पहुंचाएंगे। अगर आप नहीं चाहते हैं तो डीएपी स्किप भी कर सकते हैं। और इस तरह से मैं फर्टिलाइज़र बनाती हूँ और दो चम्मच फंगिसाइड पाउडर।
फंगिसाइड पाउडर आप जो भी कंपनी का ले सकते हैं, साफ़ का भी अच्छा होता है या फिर आपके क्षेत्र में जो मिलते हैं वो ले लीजिए। और इस तरह से आप fertilizer बनाइए और ये बहुत बेस्ट fertilizer है फ्रेंड्स। इससे हमारे प्लांट की ग्रोथ भी बहुत अच्छी होती है और हमारा प्लांट बहुत अच्छे से फ्लावरिंग भी करता है। तो मैं बार बार fertilizer चेंज कर कर के तो समय रहता नहीं है देने के लिए तो मैं ये ऐसे ही करती हूँ, इसी तरह से बना लेती हूँ। और उसके बाद गमले के हिसाब से जैसे बड़ा गमला है, दस से बारह इंच का है तो दो मुट्ठी और आठ इंच छः इंच का है तो एक मुट्ठी और उससे छोटा है तो आधा मुट्ठी डालकर पौधों में अच्छे से मिट्टी को गुड़ाई कर दीजिए और वाटरिंग कर दीजिए। तो इस तरह से देखिए फ्रेंड्स मैंने ये बनाया है और चलिए मैं पेंटास के प्लांट को दूँगी। तो कल से मैंने इन प्लांट को पानी नहीं दिया है। जब भी Dry fertilizer आप दें तो उससे एक दिन पहले पौधों को पानी ना दें, जिससे कि गुड़ाई करते अच्छे से बनती है और हमेशा ऐसा ही देना चाहिए fertilizer. तो गमले को गुड़ाई कर लीजिए, गमले की मिट्टी को, और एक साइड मिट्टी को हटाकर आप fertilizer डालिए और उसी के ऊपर उसी मिट्टी को कर दीजिए बराबर इस तरह से। ऐसे ही हम दूसरे साइड पर भी करेंगे। और जब भी fertilizer, Dry fertilizer देते हैं उसके बाद आपको पानी देना ज़रूरी है पौधों को। तो मैं अभी सभी प्लांट को दूँगी, उसके बाद सब में वाटरिंग करूँगी। तो जो fertilizer ये है फ्रेंड्स, इसको आप अभी परमानेंट प्लांट के लिए भी यूज़ कीजिए, बहुत बेस्ट रहता है ये। तो मैं सारे जितने भी मेरे हिबिस्कस है, आलमंडा है, इन सब में मैं यूज़ करूँगी। और चांदनी है, मिनी चांदनी है, जटरूपा है, इस तरह से जितने भी परमानेंट प्लांट हैं उन सब प्लांट को आप दीजिए ये fertilizer और इसका रिजल्ट देखिएगा, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो इस तरह से मैंने कर लिया है पेंटास के प्लांट को fertilizer दे दिया है। अब चलिए हम हिबिस्कस के प्लांट को भी दे देते हैं, जो मेरे गार्डन में आप लोगों ने देखा है कितने अच्छे से फ्लावरिंग करता है। तो इस तरह से मैंने हिबिस्कस के प्लांट को भी दे दिया है फ्रेंड्स। और देखिए स्पाइडर प्लांट को मैंने चार अलग अलग डिवाइड करके चार प्लांट तैयार किए हैं इस तरह से। तो जितना भी समय मिलता है मैं धीरे धीरे अपने गार्डन के वर्क करती हूँ। तो फिर मिलती हूँ फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक।